नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यूपीएससी 2021 का नया पेड ग्रुप हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। पेड ग्रुप स्टार्ट करने से पहले मैं पहले ही आपको बता दूँ, यूपीएससी के 2021 की प्लेलिस्ट हमने बना दी है। उसमें सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट हैं, जो स्टैटिक जीएस के कॉन्सेप्ट हैं पूरे के पूरे, उनके पूरे पूरे पापा वीडियो उसमें पड़े हुए हैं। आप उसको देख सकते हैं। वीडियो बिल्कुल फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। पेड ग्रुप की पूरी जानकारी ले लेते हैं। यहाँ पे एक चीज और आपके लिए अनाउंसमेंट है, यूपीएससी 2021 के लिए लगातार जो है हम डेली क्वेश्चंस की प्रैक्टिस सीरीज चालू करते जाएँगे। यूपीएससी 2021 की प्लेलिस्ट में जुड़ता जाएगा वो सब, ठीक है। ये फ्री वाला TELEGRAM जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। ये सिर्फ ओनली जो है यूपीएससी चैनल है study for civil services का, यहाँ पे सिर्फ यूपीएससी से रिलेटेड जानकारी दी जा सकती है। पेड ग्रुप की क्वेरी के लिए आप ये दोनों नंबर पे ही कॉल करिएगा, बस यही दोनों हमारे नंबर है, nine six nine six zero six six zero eight nine, eight five six four double eight zero five three zero, और ये मेरा नंबर है seven eight three eight six nine two six one eight, इस पर WhatsApp किया जा सकता है। अब इसमें देखिए, समझ लीजिए कब से क्या तक है। पहली बात तो फीस, फीस इसकी थर्टीन थाउजेंड रहेगी, ठीक है। दूसरी बात ये कि इसमें जो है यूपीएससी 2021 के लिए हमारा नया पेड ग्रुप स्टार्ट होने जा रहा है इकतीस JANUARY 2021 से, करीबन डेढ़ सौ दिन का ये ग्रुप होगा। ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर है। FABB EXERCISE, डेली क्वेश्चंस देते हैं हम आपको, पूरा कंप्लीट डाउट डिस्कशन रहेगा यहाँ पे, notes making, personal evolution, personal guidance पूरा मिलेगा, daily motivation, continuous hand holding exercise का मतलब है कि आप जितने डाउट पूछोगे उतने सवालों के जवाब दिए जाएँगे, कोई बीच में छोड़ा नहीं जाएगा, कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग करवाई जाएगी। सब कुछ BILINGUAL मिलेगा, सेक्शन वाइज टेस्ट दस मिलेंगे, पंद्रह मिलेंगे, दस फुल लेंथ मिलेंगे, कंप्लीट study material मिलेगा जो UPSC PRE 2021 के लिए जरूरी है। क्या चीजें मिलेंगी इस ग्रुप में वो भी समझ लीजिए। इसमें कंप्लीट नोट दिए जाएँगे आपको, पूरा समरी पीडीएफ दी जाएँगी, जितने भी जीएस के सब्जेक्ट्स हैं सब कुछ, history, polity, geography, economy, science, environment, India year book, Shankar IAS, Shankar IAS के क्वेश्चंस की, प्लस ज्योग्राफी के एनसीईआरटी क्वेश्चंस की, प्लस आपके सारे जितने भी चीजें हैं, जितनी भी इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के लिए, सिर्फ इस वाले ग्रुप से सिर्फ यूपीएससी की तैयारी हो सकती है। पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ यूपीएससी 2021 पे रहेगा। इसमें आपको कंप्लीट डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेगा, मतलब इसका ये है, ये एक complete continuous hand holding exercise होगी यहाँ पे। इसका ये मतलब है कि अगर आपको कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा है, जीएस का कोई फैक्ट नहीं समझ में आ रहा है, कुछ भी चीजें नहीं समझ में आ रही है, तो उसको तब तक समझाया जाएगा जब तक आप जो है कहते हैं कि हाँ बिल्कुल समझ में आ गया। पूरा पर्सनल गाइडेंस दिया जाएगा यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है। डेली करंट अफेयर की पीडीएफ दी जाएगी अपडेट रहने के लिए। इसके अलावा डेली हम लोग जीएस और करंट का टॉपिक देंगे, उसमें कई सारे टास्क देते रहते हैं ग्रुप के अंदर, कई लोग जो है उसमें अपनी आंसर राइटिंग भी करते रहते हैं। आंसर राइटिंग मतलब इसमें कोई इंक्लूडेड नहीं है, ग्रुप तो प्री का है, लेकिन आपको डेली जो टास्क दिया जाएगा उससे थोड़ा थोड़ा जो है मेंस के लिए आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कराना चालू करते हैं। इस ग्रुप में प्री की पूरी तैयारी कराई जाएगी, प्री का बयाना इसमें लिया जा रहा है, और मेंस की अंडरस्टैंडिंग आपकी बनाई जाएगी, मतलब मेंस का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर किया जाएगा, मेंस की पूरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी क्लियर कराई जाएगी। और अगर आप यहाँ पे समझें, इसमें देखिए पेड ग्रुप, अगर आप इसमें पेमेंट करेंगे तो दो ग्रुप में जो आपको जोड़ा जाएगा, मेन फोकस रहेगा आपका अंडरस्टैंडिंग पे, थिंक और एनालिसिस पे, बेसिक क्लियर करने पे। पूरा जो अभी लेटेस्ट अगर आप पैटर्न देखें 2018 का, 2019 का, 2020 का, जो यूपीएससी prelims का पेपर आया है, उस पूरे नए पैटर्न के हिसाब से जो जो बदलाव हुए हैं यूपीएससी में, वो पूरा इसमें एकोमोडेट किया जाएगा। थ्योरी पे फोकस किया जाएगा, कॉन्सेप्ट पे फोकस किया जाएगा, प्लस फैक्ट भी कुछ कुछ आते हैं उन पे फोकस किया जाएगा। पूरी थिंक और एनालिसिस यहाँ पे करी जाएगी, आपकी पूरी अंडरस्टैंडिंग को जो है क्लियर करने में यहाँ पे पूरा जोर दिया जाएगा। इसीलिए डेली यहाँ पे टॉपिक दिए जाएँगे जीएस करंट अफेयर के, डेली की करंट अफेयर भी पीडीएफ दी जाएगी। उसके अलावा हर दस दस दिन में जो आपका प्लान होगा, उसमें टेस्ट होगा। जो जो टॉपिक आप पढ़ते जाएँगे, उस पर टेस्ट होता जाएगा। इसके अलावा दस फुल लेंथ टेस्ट होंगे, यानी कि पूरे के पूरे जो पैटर्न, जो फाइनली जैसे पेपर आएगा, उस हिसाब से दस फुल लेंथ टेस्ट होंगे। इसके अलावा यहाँ पे मैंने आपको बताया डेली करंट अफेयर की पीडीएफ तो दी ही जाएगी, प्लस टॉपिक दिए जाएँगे और उस पर पूरा जो है डिस्कशन भी चलता है। जो भी आपके डाउट्स होंगे सारे क्लियर कर जाएँगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भी एडुकेटर आपको टाइम टाइम पे बताते रहेंगे। दस जो टेस्ट होंगे वो उन्हीं पे बेस्ड होंगे। करंट अफेयर को जो जीएस के पॉइंट्स है, जीएस में क्या क्या है, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमी है, साइंस है, एनवायरमेंट है, करंट अफेयर है, इंडिया ईयर बुक है, आर्ट एंड कल्चर है, ये मेनली चीजें आती हैं यूपीएससी में। इन सबको आजकल अगर आप देखें लेटेस्ट पैटर्न क्या है तीन चार सालों में, इन सब के जो जीएस के पॉइंट है उनको करंट के कॉन्टेक्स्ट में जोड़ करके इंटरलिंकिंग करके क्वेश्चन पूछते हैं। वही वाला यहाँ पे मेथड अपनाया जाएगा, बिल्कुल नए पैटर्न के हिसाब से कंप्लीटली एकोमोडेट करके सारी समझ पे, अंडरस्टैंडिंग पे और बेसिक्स पे फोकस करते हुए इस ग्रुप में पूरी तैयारी करवाई जाएगी। कंप्लीट डाउट क्लियरिंग सेशन होगा, कंप्लीट मतलब कंप्लीट, जब तक समझ ना आ जाए। डेली सपोर्ट रहेगा। एक चीज यहाँ पे लेकिन है आपको, अगर आप पढ़ने वाले हैं तभी ज्वाइन करिएगा। यहाँ पे पांच से छह घंटे डेली एटलीस्ट पढ़ना पड़ेगा। वैसे भी यूपीएससी एग्जाम कोई सरल नहीं है, टाइम तो यहाँ पे देना पड़ेगा। सारे उन पापा वीडियो की पीडीएफ दी जाएगी जो यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी 2021 के लिए इंपॉर्टेंट है। इस ग्रुप में फोकस सिर्फ यूपीएससी 2021 के प्री पे रहेगा, ध्यान रखिएगा। कोई ये वाला नहीं हो सकता है कि ये वाला ग्रुप ज्वाइन करके हमारे बाकी सारे ग्रुप की पीडीएफ ली जा सके, ये नहीं हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ यूपीएससी पे फोकस रहेगा ये। इसमें सारे वो एमसीक्यू बैंक दिए जाएंगे जो यूपीएससी के लिए जरूरी है। जैसे कि अभी हमने शंकर के करीबन 400 क्वेश्चन बनवाए हैं, वो आपको दिए जाएंगे चैप्टर वाइज। एनसीईआरटी ज्योग्राफी के टफेस्ट क्वेश्चन बनवाए हैं अभी हमने तीन सौ, साढ़े तीन सौ, पूरी ज्योग्राफी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का वो दिया जाएगा। प्लस एनसीईआरटी ज्योग्राफी के 500 क्वेश्चन बेसिक के लिए हैं, पूरी समरी को बेसिक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में वो भी दिए जाएंगे। प्लस और भी ज्योग्राफी के जो क्वेश्चन बैंक है दिए जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का वो दिया जाएगा आपको पूरा जो है कि कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं उसकी पूरी अंडरस्टैंडिंग पर तैयारी कराई जाएगी। प्लस एनसीईआरटी का पूरा कराया जाएगा। प्लस आपके पॉलिटी के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने को दिए जाएंगे, हिस्ट्री के दिए जाएंगे, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर के दिए जाएंगे। आर्ट एंड कल्चर के एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक होता है यूपीएससी के लिए। प्लस आपको जो है इकोनॉमी का study material दिया जाएगा, इकोनॉमी का जो समरी पीडीएफ है, सारी जो समरी पीडीएफ है हमारी यूपीएससी के लिए जो जरूरी है वो भी यहाँ पे दी जाएंगी, चाहे वो ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, सब कुछ। पॉलिटी की लिस्टिंग वाली पीडीएफ दी जाएगी, इन्वायरमेंट वाली दिया जाएगा पीडीएफ आपको शंकर आईएएस की जो समरी पीडीएफ है, सारी चीजें। तो इस तरह से ग्रुप चलेगा। बेसिकली ये जो है यूपीएससी 2021 के prelims के लिए है, प्लस आपकी मेंस की जो 2021 की अंडरस्टैंडिंग है वो इससे क्लियर हो जाएगी। वैसे भी मेंस में सिलेक्शन होता है मेनली आंसर राइटिंग पे, ठीक है। तो जीएस prelims का जो है यूपीएससी 2021 के लिए, क्योंकि कट ऑफ बनता है सिर्फ जीएस पे, उस पर पूरा फोकस किया जाएगा। सीसेट के लिए भी आपको जो है गाइड किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो बयाना लिया जा रहा है यूपीएससी 2021 के prelims का जीएस, इसमें अगर आपने पूरा तैयारी कर ली, जितना मटेरियल दिया गया है वो पढ़ लिया, प्लस हमारे साथ लग के कर लिया, सारे डाउट्स आपने क्लियर कर लिया, आराम से जो है आपका यूपीएससी 2021 का prelims क्लियर हो सकता है, बशर्ते आप बिल्कुल मेहनत करें और जो चीज बताई जाए, जितनी बताई जाए वो जरूर करते जाए। अब आपको पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो ये वाली चीजें करिए।
देखिए, आप समझ लेते हैं कि फीस का पेमेंट कैसे करना है। पेमेंट करने के लिए आपके पास दो तीन ऑप्शन है। अगर आपको NEFT IMPS से करना है डायरेक्टली, ठीक है, तो ICICI bank का एक आपको current account की पूरी जानकारी दी गई है। नाम में अगर पूछा जाएगा तो study for civil services लिखना है, ठीक है, और टाइप है current account. अगर नंबर पूछा जाएगा तो seven eight three eight six nine two six one eight लिख दीजिएगा। अब बैंक account number में क्या लिखना है वो समझिए। बैंक account number में ये लिखना है SCS7 और प्लस आपका या तो नाम लिख दीजिएगा आप अपना, या फिर मोबाइल नंबर लिख दीजिएगा, ताकि क्रॉस चेकिंग करने में आसानी रहे। आपका जो नंबर होगा वो यूनिक होगा, जो आपका नाम होगा वो यूनिक होगा, या फिर अपना कुछ जो है लिख दीजिएगा ताकि उससे क्रॉस चेक होकर तुरंत आपको जोड़ दिया जाए। IFSC code क्या है इसका? ICIC चार बार जीरो एक सौ चार। एक तो ये तरीका हो गया, NEFT, IMPS या RTGS करना है तो फीस को ऐसे सबमिट किया जा सकता है। अगर आपको कैश जमा करना है, कैश के लिए क्या है, नाम वही study for civil services, type current account, number वही seven eight three eight six nine two six one eight, account number इसका ये है, ठीक है, ये account number आपको डालना है, ये IFSC code डालना है, ICIC पांच बार जीरो छह पांच, ठीक है, bank address ये दिया हुआ है, इस पे आप जो है कैश जमा करके यहाँ पे फीस सबमिट कर सकते हैं। और या फिर एक हमारी ये UPI आईडी है, इसके थ्रू कहीं से भी पेमेंट हो सकता है, seven eight three eight six nine two six one eight at the rate ICICI, ठीक है, इस पे आप कहीं से भी पेमेंट कर सकते हैं, UPI से कर सकते हैं, फोन पे से कर सकते हैं, पेटीएम से कर सकते हैं, गूगल पे से कर सकते हैं, या फिर कहीं से भी कर सकते हैं, ठीक है। फिर भी आपको कोई समस्या अगर आती है, जैसे फोन पे नंबर अगर चाहिए, गूगल पे नंबर चाहिए, भीम UPI चाहिए, पेटीएम वॉलेट से करना है, तो आप ये दो तीन नंबर हैं, इनमें से कॉन्सेप्ट जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। एक है nine six nine six zero six six zero eight nine, एक है eight five six four double eight zero five three zero, और या फिर ये मेरा खुद का नंबर है seven eight three eight six nine two six one eight. देखिए, इन दोनों नंबर पे आप CALL भी कर सकते हो, WhatsApp भी कर सकते हो, TELEGRAM भी कर सकते हो, लेकिन इस वाले नंबर पे सिर्फ WhatsApp हो सकता है, WhatsApp के थ्रू मैसेज के थ्रू बात हो सकती है। जब आप फीस पेमेंट कर देंगे पूरा तो आपको पांच चीजें भेजनी पड़ेंगी हमको। एक तो आपका पूरा नाम, ठीक है, दूसरा आपका TELEGRAM नंबर। अच्छा, एक चीज समझ लीजिए, जितने भी हमारे जो पेड ग्रुप चलते हैं TELEGRAM में ही हम सारा मटेरियल देते हैं, ठीक है, तो सारा मटेरियल TELEGRAM में मिलेगा। TELEGRAM नंबर WhatsApp की तरह होता है, जैसे WhatsApp में आप अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करते हैं वैसे ही TELEGRAM में भी करा सकते हैं। TELEGRAM में सारा मटेरियल दिया जाएगा। तो आपका नाम, TELEGRAM नंबर, ग्रुप का नाम, जो भी मतलब पर्पज ऑफ पेमेंट आपको, और प्लस पेमेंट प्रूफ देना पड़ेगा। पेमेंट प्रूफ ऐसा देना पड़ेगा कि पेमेंट प्रूफ में आपके स्क्रीनशॉट लग सकता है, या फिर उसका जो कुछ भी प्रूफ हो पीडीएफ भेजी जा सकती है, और उसमें रेफरेंस नंबर जरूर होना चाहिए ताकि क्रॉस चेक कर सके हम लोग, ठीक है। तो कुल मिला के पांच चीजें आपको भेजनी है। एक आपका पूरा नाम, ठीक है, फिर आपका जो है TELEGRAM नंबर, फिर तीसरा आपका प्ले जो है payment proof with reference number, ठीक है, स्क्रीनशॉट भेज सकता है। फिर purpose of payment, purpose of payment में जो भी आपके ग्रुप का नाम है वो लिख दीजिएगा, ठीक है। और फिर आपका जो है आपका यहाँ पे प्लेस ऑफ पेमेंट, जहां से आपने पेमेंट किया वो किस स्टेट में आता है। हमको एक्चुअली जीएसटी जो है हर बार फाइल करना पड़ता है, तो उसमें ये इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड होती है। बस मान लीजिए आपने जो है यूपी की किसी बैंक से किया तो आप यूपी में लिख दीजिए, अगर बिहार में किया तो बिहार लिख दीजिए। ये ये पांच चीजें या तो आप इस ईमेल आईडी पे भेज दीजिए study for civil services at the rate Gmail dot com, और या फिर इन दोनों नंबर पे WhatsApp कर दीजिए nine six nine six zero six six zero eight nine पे और eight five six four double eight zero five three zero पे, इन दोनों पे WhatsApp कर दीजिए। सारी information within twenty four hours आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा और मटेरियल मिलने लगेगा।
ये दोनों नंबर जो है, ये सिर्फ आपके किस लिए हैं, ये आपके पेमेंट इंक्वायरी के लिए है, पेमेंट में कोई प्रॉब्लम हो उसके लिए है, पेड ग्रुप में जोड़ना कैसे है इसके लिए है। इसके बाद कोई भी टेक्निकल क्वेरी के लिए आप सिर्फ ये वाला नंबर यूज करिएगा seven eight three eight six nine two six one eight पे। ये मेरा खुद का नंबर है, मैं WhatsApp पे रहता हूँ इस पे। एक चीज और आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने study for civil services का पेड ग्रुप ज्वाइन किया है तो सिर्फ स्टडी पर्पज के लिए ही हमारे साथ आइएगा। हमारा सिर्फ और सिर्फ फोकस आपके सिलेक्शन पे है। हमारे फोकस ग्रुप होते हैं कि मतलब एक ग्रुप में अगर आपने ज्वाइन किया है तो उस ग्रुप पे फोकस करके, उसी एग्जाम पे फोकस करके पूरी तैयारी कराई जाएगी और उस ग्रुप में सिर्फ उसी एग्जाम की बातें हो सकती हैं। उसके डिस्कशन ग्रुप में कोई दूसरे एग्जाम की बातें नहीं हो सकती, कोई इधर उधर की बातें नहीं हो सकती हैं। ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। हमारे notes आप लीक नहीं कर सकते हैं, ये भी एक चीज ध्यान रखिएगा। अगर आपने हमारे notes को फॉरवर्ड किया तो यहाँ पे जो है ट्रैकर है हमारे पास और हम ट्रैक कर लेंगे कि आपने कहाँ कहाँ किया है, तो फिर आपको पूरे ग्रुपों से रिमूव किया जा सकता है, प्लस लीगल कार्रवाई भी जो भी उचित कार्रवाई होगी वो की जा सकती है। एक और चीज है कि अगर आप ऐसे ग्रुप में हैं जहां पे फुल पेड ग्रुप है, मतलब आप, आपके पास अगर डिस्कशन ग्रुप को भी, डिस्कशन ग्रुप में भी आपको जोड़ा गया है, तो डिस्कशन ग्रुप सिर्फ इसलिए है कि आप अपनी क्वेरी पूछिए बस, ठीक है। आपके जो सवाल है वो पूछिए, आपको जो गाइडेंस देना है वो पूछिए, आपको कोई समस्या है तो वो बस पूछिए, ठीक है। वहां पे ज्यादा कुकू करने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात है, पर्सनल चैट करने की जरूरत नहीं है किसी से। कोई भी आप डिस्कशन ग्रुप में आपको सवाल पूछना है, वहां पे जो है पब्लिकली वहां पे डिस्कशन ग्रुप में सारे पेड मेंबर हैं, वहां पे सवाल पूछिए। हमारे एडमिन्स रहते हैं वहां पे, हमारे एडुकेटर रहते हैं, वो आपको जवाब देंगे। किसी भी एडमिन को डायरेक्ट पर्सनली जो है कॉन्टेक्ट करने की जरूरत नहीं है, वहीं पे पूछिए, वहां पे आप भी डाउट पूछेंगे तो बाकी लोग का भी क्लियर होगा। दूसरी चीज ये है कि किसी भी स्टूडेंट को पर्सनली मैसेज करने की जरूरत नहीं है। हाय हेलो, कैसी हो, क्या कर रही हो, कितना खाना खाया, कितना पढ़ा, ये सारे मैसेजेस अलाउड नहीं है। पर्सनल चैट नहीं यहाँ पे अलाउ हो सकती। अगर आपने पर्सनल चैट की और मेरे पास जो है बात आई कि भैया ये जो है आप लोग उनकी प्राइवेसी भंग कर रहे हो किसी की भी, चाहे वो कोई गर्ल हो चाहे वो बॉय हो, ठीक है, लड़का लड़की सारे लोगों को हम लोग इक्वली ट्रीट करते हैं, सारे धर्मों को इक्वली ट्रीट करते हैं, सारी जातियों को इक्वली ट्रीट करते हैं, हम सिर्फ इंसान मानते हैं लोगों को बस, ठीक है। तो आप किसी की प्राइवेसी नहीं भंग करेंगे। आर्टिकल 21 में वैसे भी सबकी राइट टू प्राइवेसी है, ठीक है। तो आप अगर, अगर आपने किसी की प्राइवेसी भंग की तो आपके ऊपर लीगल कार्रवाई की जा सकती है और प्लस जो भी उचित यहाँ पे जो है एक्शन होगा वो लिया जा सकता है, जो कि आपके करियर के लिए थोड़ा सा जो है दिक्कत कर सकता है। तो प्लीज सिर्फ study related अगर जो है पर्पज आपका तभी हमको ज्वाइन करिए। डिस्कशन ग्रुप में टू द पॉइंट सवाल करिए, जब आपको दिक्कत हो तभी सवाल करिए, आपकी कोई क्वेरी हो तभी सवाल करिए। ज्यादा इधर उधर की बातें, ये कोई चैटिंग अड्डा नहीं है, ये कोई चैटिंग ग्रुप नहीं है। सिर्फ यहाँ पे पढ़ाई होगी और पूरा फोकस किया जाएगा सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन पे, ठीक है। ये दोनों नंबर किस लिए हैं, ये सिर्फ पेमेंट ग्रुप की क्वेरी के लिए, पे-, पेमेंट कैसे लेना है, पेड ग्रुप में कैसे जुड़ना है। टेक्निकल क्वेरी के लिए seven eight three eight six nine two six one eight पे आप कर सकते हैं। अगर आप डिस्कशन ग्रुप में हैं, आपको वहां पे जवाब नहीं मिल पाया, कोई भी समस्या है, पर्सनल समस्या है, कुछ भी, इस नंबर पे आप बात कर सकते हैं। ये मेरा WhatsApp नंबर है। हमारे ग्रुप में नो रिफंड पॉलिसी है, ठीक है, और प्लस नो इंस्टॉलमेंट पॉलिसी है। आपको पेड ग्रुप ज्वाइन करना है अगर आप तो ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, वीडियो हमारे सारे फ्री थे, फ्री हैं, फ्री रहेंगे। कुछ ऐसे ग्रुप होते हैं जिसमें दो ग्रुपों में आपको ज्वाइन किया जाता है, कुछ ऐसे होते हैं जिसमें वन। जो test series वाले ग्रुप होते हैं जनरली उसमें एक ग्रुप में ज्वाइन किया जाता है, सिर्फ मटेरियल ग्रुप में जाके आपको सिर्फ हम मटेरियल देते रहे और आप पढ़ते रहें और बीच बीच में उसी में वॉइस मैसेज सब गाइड किया जाता है उसी में एक ही ग्रुप में। लेकिन जो फुल पेड ग्रुप होते हैं ज्यादातर उसमें दो ग्रुप में होता है, एक होता है मटेरियल ग्रुप और एक होता है डिस्कशन ग्रुप। मटेरियल ग्रुप में वन वे होता है, यानी कि हमारी तरफ से आपको मटेरियल दिया जाएगा, सिर्फ हमारे एडमिन आपको वॉइस मैसेजेस देंगे, पीडीएफ देंगे, वीडियो के लिंक देंगे, पिक्स देंगे, जहां जहां मटेरियल की जरूरत होगी ऐसे इसी फॉर्म में सॉफ्ट फॉर्मेट में दिया जाएगा, कोई हार्ड कॉपी कहीं नहीं भेजी जाएगी। डिस्कशन ग्रुप में होता है कि आप लोग अपनी इंक्वायरी कर सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं, पर्सनल guidance ले सकते हैं, ये सारी चीज़। और डिस्कशन ग्रुप में जो है पूरा आपके सारे उस पर्टिकुलर एग्जाम से रिलेटेड सारे जो है सवाल के जवाब यहाँ पे दिए जाएंगे। इसमें भी फिर भी कोई समस्या हो तो seven eight three eight six nine two six one eight ये मेरा नंबर है WhatsApp, इस पर भी आप पूछ सकते हैं।